जी नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग टू ऑल of भाई, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल दुरुस्त, शानदार, जबरदस्त होंगे। और आज विशेष दिन है क्योंकि आज से स्टार्ट हो रहा है आपका लास्ट थर्टी डेज का क्रैश कोर्स, है ना। तो ऐसे सभी छात्र जो SBI PO को टारगेट कर रहे हैं या ऐसे सभी छात्र जिनका 2024 की बैंकिंग परीक्षाएं टारगेट हैं, वो सभी छात्र इस सेशन से बिल्कुल लाभान्वित होंगे। उन सभी को ये एग्जैक्ट पता चलेगा कि आपकी बैंकिंग की जो सबसे लीडिंग एग्जाम होता है, सबसे लीडिंग बॉडी कह सकते हैं, वो अलग बात है, आरबीआई मत बोल देना आप। अगर हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलें तो जो सबसे बेहतरीन एग्जाम होता है, है ना, जिसमें कोई आपकी, जो कि आरबीआई ग्रेड बी की जो परीक्षा होती है, बहुत सारे बच्चे कहेंगे गुरुजी आरबीआई ग्रेड बी ज्यादा अच्छा होता है, लीडिंग बॉडी वो होती है। बिल्कुल सही बात है, आप गलत नहीं है। लेकिन एक ऐसा एग्जाम जहां पे एक नॉर्मल ग्रेजुएट एक नॉर्मल ग्रेजुएट पार्टिसिपेट करता है, वो होता है SBI PO. RBI grade B में क्राइटेरिया होता है तमाम तरीके के, सब लोग पार्टिसिपेट नहीं करते, है ना। तो एक ऐसा एग्जाम जहां पे आप बिल्कुल घुस सकते हो, है ना, अपनी ताकत के दम पे, अपनी मेहनत के दम पे। कोई ऐसा नहीं कि आपने पास्ट में कोई गलतियां की हैं जिसकी वजह से आपका परसेंटेज उतना नहीं हो पाया तो आप पार्टिसिपेट ही नहीं करते, ऐसा एग्जाम नहीं है। सब लोग पार्टिसिपेट करें। अभी कहा जाता है ना, जब जागो तभी सवेरा, उस टाइप का एग्जाम। और मुझे पूरा यकीन है कि आप सब पूरी ताकत के साथ इस एग्जाम के लिए भिड़ते हैं, लड़ते हैं, क्योंकि ये वही एग्जाम है जिस एग्जाम के लिए अगर आपने पूरी तरीके से जी जान लगा दिया, जिस एग्जाम के लिए अगर पूरी तरीके से जी जान लगा दिया आपने, तो निश्चित तौर पे आपको एक बैंकर बना के छोड़ती है इस एग्जाम की तैयारी। हमेशा से ये बात कहा मैंने कि SBI PO के लिए फाइट करो मेरे साथियों। एसबीआई SBI PO के लिए अगर आपने फाइट कर दिया, जी जान से अगर आप भिड़ गए, तो निश्चित तौर पे ये ऐसी तैयारी होती है कि अगर आप ये ये तैयारी आपको बैंकर बना करके छोड़ती है। आखिरी तीस दिनों की लड़ाई और बची है। नवंबर महीने में एग्जाम प्रस्तावित है, अक्टूबर के शुरुआती दौर में हम गुजर रहे हैं। चार अक्टूबर की तारीख है आज, और उत्साह भी आप सबका चरम पे होगा, मुझे पूरा यकीन है। लास्ट के दो दिनों के सेशन की बात किया जाए तो वेरिएबल बेस्ड di और वेरिएबल बेस्ड अर्थमेटिक दो सेशन आप लोगों ने परफॉर्म किए हैं। इन दोनों ही सेशन में आपने देखा कि जिस डिफिकल्टी लेवल पे सवाल आपके एग्जाम में पूछा जाता है, उस डिफिकल्टी लेवल पे हम लोग का एक चला पूरा का पूरा दोनों सेशन। और इसमें आपने ये देखा कि <clears throat> वो सेशन, वो वो सेगमेंट्स जहां से आपके नंबर खिंचते नहीं हैं, हमने उन पे डिस्कशन किया। हालांकि इसमें दस नंबर फ्री का भी दिया जाता है। अभी थोड़ी देर पहले ही आप में से ज्यादातर लोग होंगे उस सेशन में, सौरभ सर जो सेशन ले रहे थे उसमें बात है ना, सौरभ सर का चलो मैथ में दस नंबर लेके आ जाओ, भाई दस तो फ्री का मिलता है। अब उसमें कुछ नितांत गधे होते हैं। आपने आप में एक बार कमेंट बॉक्स में थम्स अप खाली करिएगा, ऐसे बच्चे जो अभी अभी थोड़ी देर वाले सेशन में, थोड़ी देर पहले वाले सेशन में थे, एक नितांत गधों का भी वर्ग होता है। नितांत गधे मतलब समझ लो, नितांत आलसी वाला वर्ग। जो नितांत आलसी वर्ग होता है, क्या कह रहे हैं गुरुजी, वो फ्री वाला भी नहीं होता। तो गधा तुमसे तैयारी करने के लिए किसने कहा, किसने कहा तुमसे तैयारी करने के लिए? अगर तुम नंबर सीरीज के सवाल भर रहे हो फॉर्म SBI PO का, और तुम कह रहे हो कि गुरुजी मुझसे नंबर सीरीज भी नहीं हो पाती, मतलब क्या बताएं, बहुत तेज मतलब पेट दर्द करने लगता है एग्जाम में। तो इसका मतलब तुम बेवजह तैयारी कर रहे हो, या तो तुम ऐसे बैठे हो एकदम नितांत आलसी जो होते हैं, कुछ नहीं करना है ना, हल चले न चले कुदारी, बैठे भोजन दे मुरारी, वही वाली हाल तुम्हारी है कि चुपचाप लेटे रहो, आराम से सब कुछ मिल जाए, एक दिन राजा बन ही जाएंगे। तो वो वाली अलग विषय है। फिर बहरहाल पूरी ताकत के साथ मैंने फिर भी वही फिर एक बार लाइन वही दोहराएंगे भाई कि SBI PO के लिए जान लगाओ बस, है ना, सिलेक्शन के लिए पढ़ो, कहानी खत्म, अपने आप अपने आप बैंकर बन जाओगे आप। ठीक है साथियों, तो शुरुआत करेंगे। आज का जो पूरा का पूरा सेशन है वो 35 सवालों का सेट है, जिसमें कि आपको सारे के सारे सेगमेंट देखने को मिलेंगे। पहले ही मॉक में हमारी कोशिश है कि आपको हर एक चीजों के दर्शन करा दिया जाए। किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन है ये मैंने अभी आपके सामने डिस्क्लोज नहीं किया है। अर्थमेटिक भी है आपके सामने, अप्रोक्सीमेशन भी है, ध्यान रखिएगा, अप्रोक्सीमेशन भी है, ठीक है, नंबर सीरीज भी है, नंबर से अप्रोक्सीमेशन भी है, नंबर सीरीज भी है, Q1 Q2 भी है, डेटा सफिशिएंसी भी है, है ना। तो मतलब जो कुछ भी पॉसिबिलिटीज जो आपके ट्रेडिशनल हैं वो तो रहेंगे ही, जो पॉसिबिलिटीज है वो भी आपके सामने रखी गई है। बस इतना कोशिश करिएगा कि सब कुछ ताबड़तोड़ परफॉर्म किया जाए। ठीक है जी, तो पहला सवाल आक्रामक अंदाज में परफॉर्म करने के लिए आपके सामने अप्रोक्सीमेशन आ गया। मॉक भी स्टार्ट स्टार्ट करते हो तो आपको पता नहीं होता कि किस समय कौन सा सवाल आ जाएगा। चलो भाई ताबड़तोड़ अंदाज में, बढ़िया। मतलब उस टाइम तो गुस्सा आ गई मुझे जब एक बच्चे ने कहा गुरुजी फ्री वाले भी नहीं हो पाते, पर तैयारी किसने कहा तुमसे करने के लिए? हम्म चलो भाई पहला सवाल आ चुका है। अब चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करा दीजिए। अच्छा जी, स्कोर बूस्टर में बेटा चैप्टर वाइज ही है, स्कोर बूस्टर जो बैच आ रहा है ना उसमें चैप्टर वाइज ही है। चलो जी यहां पे शुरुआत करते हैं। क्या लिखा गया, कहा गया 360, ठीक है जी, 360 मल्टीप्लाइड बाई, बगल में लिखा गया 288, ठीक है, डिवाइड बाई, फिर लिखा गया 14.9, यानी एक काम करते हैं मल्टीप्लाई करके एक बटे पंद्रह लिख देते हैं, मल्टीप्लाइड बाई 17.9 यानी एक बटे अट्ठारह लिख देते हैं, ये भी बात सही रही, बराबर एक्स स्क्वायर डिवाइड बाई छह लिख दिया। अब अगर इसको सिंप्लीफाई करना है तो हम 18 से कैंसिल करेंगे, जवाब 20 के बराबर आ जाएगा, ठीक है भाई। और इसके बाद अगर हम <clears throat> देखें तो 5 से कैंसिल करोगे, पांच गुणे तीन पंद्रह, पांच गुणे चार बीस होगा, ठीक है, तीन से कैंसिल होगा, तीन गुणे नौ सत्ताईस होता है और तीन छंग अट्ठारह होता है, चार छियानवे और छह, मतलब क्या लिखा गया चार छंग चौबीस, तो ऐसा लिखोगे चौबीस मल्टीप्लाइड बाई छियानवे और बराबर लिखा गया एक्स स्क्वायर, तो 24 तो है ही है, छियानवे में से अगर हम 24 निकाल लें तो 24 मल्टीप्लाइड बाई 4 होगा और बराबर एक्स स्क्वायर, तो स्क्वायर रूट लोगे तो 24 का दो पेयर बन रहा है, एक 24 आएगा, चार का स्क्वायर रूट दो होता है, ये हमारे एक्स की वैल्यू आएगी 48। इस सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर ही करेक्ट आंसर रहा। रफ्तार के साथ परफॉर्म करने की बारी है, क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पे।
दो दिन से डीआई और अर्थमेटिक ही कर रहे थे आप, वेरिएबल बेस्ड है ना, तो मुंह बन गया था। आज फ्री वाला आपके सामने है सेगमेंट, आप बस पेपर सॉल्व करो, देखो कितना नंबर निकाल पाते हो। सॉल्व करो पूरा पेपर, देखो कितना नंबर निकल के आता है। और ध्यान रखिएगा बहुत डिसाइडिंग फैक्टर होगा आपके सिलेक्शन या रिजेक्शन में क्वांट आपका। हो गया भाई समय समाप्त, चलिए इस पे आते हैं। क्या लिखा गया भाई बगल में 112 लिखा गया, मल्टीप्लाइड बाई 250% लिखा है भाई। 250% का मतलब पांच बटे दो होता है, बगल में आ गया प्लस, यहां पे ऊपर लिखा गया भाई ब्रैकेट में कितना 14 का स्क्वायर कितना एक सौ छियानवे माइनस फिर 19 गुणे चार कितना होता है आपने कहा छिहत्तर, डिवाइड बाई दो का क्यूब आठ गुणे तीन कितना आ गया 24, ब्रैकेट बंद, और फिर प्लस साइन के साथ छह का पावर माइनस टू है, ऊपर जाएगा छह का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस के बराबर, डिवाइड बाई दो की पावर दो यानी चार बराबर कितना एक्स के बराबर। इस जगह पे आते भाई दो से कैंसिल कर दिया, वैल्यू आ गई छप्पन के बराबर, पांच छंग तीस, पांच पचम पच्चीस और तीन मिलकर के अट्ठाईस, प्लस ये हो गया हमारा एक सौ बीस बटे चौबीस यानी पांच आ गया, प्लस छत्तीस बटे चार का मतलब नौ आ गया, बराबर एक्स लिखा है, नौ पांच मिलकर के चौदह, चौदह और ऐड करोगे तो जवाब आएगा टू नाइनटी फोर के बराबर। ये हमारे एक्स की वैल्यू रही, क्वेश्चन मार्क की value two ninety four, option number D correct answer. रफ्तार देखो दिखनी चाहिए भाई, इससे देखो अभी जितनी जितना कम टाइम में आप सॉल्व करोगे, आप खुद सोचो बहुत सारे बच्चे होते कहते गुरुजी हमारा क्वेश्चन जो है वो ग्यारह अटेम्प्ट हुआ, इसका मतलब पता है उन्होंने ये दस के दस जो फ्री के मिलते हैं इसको सॉल्व करने में उन्होंने उन्नीस मिनट लगा दिया, उनको बाकी टाइम ही नहीं मिला सॉल्व करने का आगे के सेगमेंट, ना डीआई कर पाए ना अर्थमेटिक कर पाए। अभी भाई मिनिमम टाइम में करना है इनको। <clears throat> चलो भाई बिल्कुल ये फ्री वाले हैं, कह दो। एक बच्चे ने कहा गुरुजी फ्री वाले भी नहीं बनते, अरे काहे नहीं बनेंगे, जान तो लगाओ तुम एक बार। भाई देखो यहाँ पे क्या लिखा गया एक्स अपॉन, ये लिखा गया 121, 121 का स्क्वायर रूट 11, यहाँ पे लिखा गया 3 का स्क्वायर 9, ठीक है बराबर, यहाँ पे लिखा गया 20 का स्क्वायर 400 माइनस यहाँ पे लिखा गया 4 का स्क्वायर 16 मल्टीप्लाइड बाई बगल में 5 का स्क्वायर लिखा गया 25 और प्लस में बगल में लिखा है 113 के बराबर, ठीक है साथियों। अब जरा देखो ये पूरा का पूरा नंबर हो गया जीरो, कैसे भाई 25 गुणे सोलह चार सौ होता है, चार सौ माइनस चार सौ जीरो, यहां पे नीचे कितना लिखा है दो, यानी x की वैल्यू दो मल्टीप्लाइड बाई बगल में 113 लिखा है, जवाब कितना आ गया 226 के बराबर। इस सवाल का जवाब option number A correct answer है। जितनी ताकत के साथ आप परफॉर्म करें, हाथ कांपने चाहिए, दिमाग में वाइब्रेशन होनी चाहिए। अगले अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, बिल्कुल जय श्री राम। चलो भाई अगले सवाल पे, जय श्री राम, जय श्री राम भाई, मतलब बच्चे जय श्री राम, बस खींच के एक बार परफॉर्म किया जाए, शाबाश।
और भाई पूछेंगे कितना टाइम लग रहा है आप लोग को, अभी पूछेंगे भी। देखो सब कुछ है आज के सेशन में, Q1 Q2 भी है, डीएस भी है, DI भी है, अर्थमेटिक भी है, पूरा सजा हुआ सेशन है। पहला मॉक पूरी जान के साथ सॉल्व करना है। 961 का स्क्वायर रूट 31 होता है भाई, प्लस बगल में लिखा गया दो सौ बावन, ठीक है जी, और डिवाइड बाई 144 का स्क्वायर रूट होता है 12, प्लस लिखा गया एक्स परसेंट साढ़े तीन सौ परसेंट लिखा है, यानी हम seven x divide by two लिख सकते हैं, बराबर 1.9 का मतलब दो का स्क्वायर चार लिखेंगे, चार मल्टीप्लाइड बाई उनहत्तर लिख दिया, फोर मल्टीप्लाइड बाई सिक्सटी नाइन। अब इसको सिंप्लीफाई करते भाई, ये कितना आ जाएगा, बारह दूनी चौबीस, बारह एक कम बारह, इकतीस और इक्यावन जुड़ करके वैल्यू आएगी बावन के बराबर। चार गुणे उनहत्तर कितना होता है, चार नौ छत्तीस, तीन कैरी चार छंग चौबीस और तीन मिलकर के सत्ताईस। इसमें घटाना कितना आपको, बावन, बावन घटाएंगे तो जवाब कितना आएगा, छह में दो घटाओगे चार, सत्ताईस में पांच घटाओगे बाईस आ जाएगा। सिर्फ कितना बचा, seven x divide by two के बराबर, ये वैल्यू बची हुई है। इसका आंसर मुझे बताना भाई। सात से कैंसिल करोगे, सात गुणे तीन इक्कीस, सात दूनी चौदह, बत्तीस दूना कितना आएगा चौसठ। Option number C correct answer. कहानी खत्म। जय हिंद जय भारत। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, कैलकुलेशन देखो आपके जहन में होती है, कैलकुलेशन कोई है ना, कैलकुलेशन आपकी एक स्किल होती है, जैसे नाचना, गाना, क्रिकेट खेलना, ये सब स्किल होती है ना, कैलकुलेशन भी एक स्किल होती है और स्किल को डेवलप करने में रगड़ना पड़ता है। चलो भाई बढ़िया, शाबाश। कंपटीशन दिखना चाहिए मतलब कमेंट बॉक्स में, ऐसा हल्के में नहीं। बढ़िया जी शाबाश। हाँ भाई क्या लिखा गया, सत्रह मल्टीप्लाइड बाई अट्ठारह दशमलव सात, मतलब सत्रह मल्टीप्लाइड बाई उन्नीस, ठीक है, बीच की नंबर का स्क्वायर माइनस वन, अट्ठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस, एक घटा दिया, वैल्यू आ गई तीन सौ तेईस के बराबर। फिर बगल में लिखा गया पच्चीस दशमलव नौ यानी छब्बीस का स्क्वायर आ गया छह सौ छिहत्तर के बराबर, ठीक है भाई। इसके बाद यहाँ पे बगल में लिखा गया एक, तो एक आके इस साइड जुड़ जाएगा और बराबर लिखा गया एक्स क्यूब के बराबर। इन सबको साथियों ऐड करते हैं तो कहा गया तीन छह नौ एक दस, ठीक है, एक कैरी, दो एक तीन तीन सात दस, एक कैरी, तीन एक चार छह दस, एक कैरी, बराबर लिखा गया एक्स क्यूब, यानी जवाब कितना आ गया दस के बराबर। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर रहा। पांच सवाल कंप्लीट होते हैं, एक बार कमेंट बॉक्स में खींच के बताया जाए कितना टाइम लगा आपको इस पांच सवाल को सॉल्व करने में। देखो ये टाइम ही डिसाइड करेगा कि आप कितना अटेम्प्ट कर पा रहे हैं। आप ये फ्री वाले सेगमेंट पे कितना टाइम स्पेंड कर रहे हो यही डिसाइड करता है कि आप कितना अटेम्प्ट कर पा रहे हो। बहुत सारे बच्चे यही दस सवाल जो फ्री के दिए जाते हैं, मतलब अप्रोक्सीमेशन के साथ नंबर सीरीज या क्वाड्रेटिक दे दिया गया, इसी दस सवाल को सॉल्व करने में पंद्रह से सोलह मिनट लगा दिए, फिर चार मिनट में दो सवाल कर पाए। गुरुजी ग्यारह अटेम्प्ट करके आए हैं, गुरुजी ग्यारह अटेम्प्ट करके आए हैं, बताइए सिलेक्शन होगा कि नहीं। बहुत डिप्रेशन में हो रहा है, बहुत डिमोटिवेट हो रहे हैं, मतलब खाना नहीं खा पा रहे हैं, रात को नींद नहीं आ रही है, पैरों के तलवों में पसीना अक्सर आ जाता है। है ये आप ही की बातें, हमारी बातें नहीं है भाई। गुरुजी अक्सर कुछ भी मतलब उठ दो कदम चल रहे हैं तो पैरों के तलवों में पसीना आ जा रहा है, मतलब चप्पल फिसल रहा है, है? ये तो कहानी हो गई है हमारी। गुरुजी ग्यारह अटेम्प्ट हुआ। हमने पूछा तैयारी के दौरान क्या कर रहे थे? कुछ नहीं गुरुजी, पबजी खेल रहे थे, सोचे पाकिस्तान से कोई हमारे लिए भी आ जाएगा। आइए अगले सवाल पे, नंबर सीरीज शुरू हो रहा है।
हाँ, किसी ने कहा कि मतलब सचिन से तो बढ़िया ही है, मतलब पाकिस्तान से हमारे लिए भी आ जाएगा। नंबर सीरीज भाई आप देखो, अगला पांच का सवाल, अपना अगला पांच का सेगमेंट शुरू हो चुका है। जितनी ताकत लगानी हो लगा लो इसी पांच में, इसके बाद फिर तुम्हारा मुंह बनेगा। छह से वैल्यू कितना आ गई, छह नौ, नहीं भैया डिफरेंस लेते हैं हम लोग, तो छह अठारह ठीक है। प्रोडक्ट अप्लाई कर सकते हैं, नहीं, बारह छह अठारह ठीक है। यहाँ पे तेरह में आठ घटाओगे पांच, और फिर दो में एक घटाओगे एक, फिर यहाँ पे सात में तीन चार, और फिर पांच में तीन दो, तो तीन गुणे चार बारह हो रहा है, तीन गुणे आठ नहीं यार ऐसा तो नहीं, कुछ कुछ तो लोचा है। डिफरेंस अगर हम लगाते हैं, आठ में सात एक, दस में पाँच पाँच इक्यावन, सात में तीन चार, पाँच में तीन दो, ठीक है, अठारह पंद्रह तैंतीस होता है, छः बारह ऐसे नहीं बना, तीन नौ सत्ताईस, तो डबल डिफरेंस चल रहा था भाई, तीन नौ सत्ताईस है ना, डबल डिफरेंस पे काम चल रहा है। तो सत्ताईस गुणे तीन कितना आएगा, इक्यासी, यानी एक एक दो पांच आठ तेरह, ठीक है। इनको ऐड करते तो दो सौ चालीस आ जाएगी वैल्यू, दो सौ चालीस आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी। भाई एक सौ आठ और एक सौ बत्तीस को ऐड करोगे दो सौ चालीस, डबल डिफरेंस में सीरीज चल रही थी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, चलो जी बढ़िया, हाँ बिल्कुल सही बात, डबल डिफरेंस पे काम चल रहा था। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं हम लोग, शाबाश, ठीक है जी। यहां पे भी डिफरेंस की डिमांड, हाँ आसपास परफेक्ट स्क्वायर या क्यूब तो है नहीं, डिफरेंस ही लगाते हैं। कितने का डिफरेंस, चौबीस का, यहां पे चालीस का, यहां पे छप्पन का, यहां पे बहत्तर का, ठीक है। कुछ दिख रहा है यहां पे अच्छा खासा, कुछ ठीक ठाक दिख रहा है नहीं, एक और डिफरेंस लगाया जाए, सोलह का गैप, फिर सोलह का गैप, सोलह का गैप, फिर सोलह का गैप, फिर सोलह का गैप, तो सोलह सोलह के डिफरेंस पे लिखा है, तो चौबीस में सोलह घटाओगे आठ आएगा, आठ और आठ में डिफरेंस जीरो आ गया, तो आपका answer option number double difference पे काम चल रहा है जीरो, हाँ सोलह सोलह के गैप पे नंबर लिखे गए। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, चलो जी शाबाश। थोड़ा आपकी इच्छा हो कि तो यार लाइक वाइक भी, हाँ एक बार लाइक वाइक भी टच कर दो यार, मन कर रहा हो तो। हम्म वो भी भाई देखो सेशन का ही पार्ट होता है, देख लो एक बार, इच्छा हो तो लाइक वाइक कर दो यार।
हाँ भाई ठीक है, आगे बढ़ा जाए। चलो अभी यहां पे साफ साफ दिख गया होगा प्रोडक्ट क्या दिख रहा है, एक गुना भैया, दो गुना, यहां पे तीन गुना, यहां पे चार गुना, यहां पे पांच गुना, यहां पे छह गुना, छह दूनी बारह, छह सत्ते बयालीस, एक मिलके तिरालीस, चार हजार तीन सौ बीस, ऑप्शन सी। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे, टाइमर स्टार्ट। शाबाश, चलो जी बढ़िया, ठीक है भाई। चलो अगले क्वेश्चन पे हम लोग आ चुके हैं और सेकंड लास्ट क्वेश्चन आपके फ्री नंबर वाले सेगमेंट का। ये नंबर आ गई तेरह के बराबर, ये नंबर आ गई छह, चार में दो घटाओगे दो, यहाँ पे सोलह में सात नौ, सात में चार तीन। तो भाई देखो पैटर्न मिल चुका है, अब आगे बस बढ़ाते चले जाओ। तेरह गुणे तीन उनतालीस, ठीक है, तेरह तेरह चौके बावन, तेरह पच्चे पैंसठ और तेरह छंग अठहत्तर, जोड़ोगे नंबर आएगी टू एटी वन के बराबर, ऑप्शन नंबर बी। एक आखिरी सवाल आपकी स्क्रीन पे, एक लास्ट क्वेश्चन आपके फ्री वाले सेगमेंट का। अब इसके बाद फिर चप्पल उप्पल ढूंढना शुरू करो। इसके बाद यहाँ पर बहुत जो मतलब एक्चुअल होता ना फाइटर्स, जो पूरी जान लगा के जो मेरी बातों को महसूस कर रहे हैं, वही लोग अब परफॉर्म करेंगे इसके बाद। हाँ भाई, तो यहाँ पे भी बहुत नॉर्मल सा सवाल रहा, मल्टीप्लाइड बाई टू लिखा गया और डिवाइड बाई तीन लिखा गया। मल्टीप्लाइड बाई फोर लिखा जाएगा तो डिवाइड बाई पांच लिखा जाएगा और जवाब आएगा सोलह के बराबर। तो ये देखो आपके सामने फ्री के दस नंबर दिए गए। ये दस नंबर तो मुझे पूरा यकीन है कि आराम से आप ग्रैब कर सकते हो। मसला इस दस को अब बीस पहुंचाने में है। इस दस को अब क्या करना है, हमें बीस पहुंचाना है। मुझे पूरा यकीन है कि अगर आप थोड़ी मेहनत करोगे तो आपको मैक्सिमम ये दस क्वेश्चन करने में ना मैक्सिमम पांच से छह मिनट लगेगा, इससे ज्यादा नहीं लगेगा, ठीक है। बाकी के जो आपके चौदह से पंद्रह मिनट हैं इसको एक हाँ इसको स्पेंड करके अब आपको क्या करना है, दस नंबर ग्रैब करना है। आगे के दस सवाल ग्रैब करने के लिए आपके पास तीन से डीआई और दस अर्थमेटिक के सवाल ज्यादातर एक आइडियल कंडीशन में रखे जाते हैं। कभी कभार ऐसा भी पेपर सेट किया जाता है जिसमें आपके सामने Q1 Q2 भी रख दिया जाएगा, डेटा सफिशिएंसी भी रख दी जाएगी, जैसा कि आज का पेपर सेट है। आज मैंने Q1 Q2 भी रखे हैं तीन, मैंने तीन डेटा सफिशिएंसी भी रखे हैं, मैंने अर्थमेटिक भी रखा है, मैंने डीआई भी रखा है, मैंने केसलेट भी रखी है, मैंने सारी कुछ रखा है आज के आज के सेशन में।
खाली इसलिए कि आज को पहले, आज इस पहले मॉक से आपको ये आइडिया हो जाए, ये आइडिया हो जाए कि हमें कौन से सेगमेंट से नंबर उठाने हैं। जैसा कि इसके सामने अब पहली जो आपके सामने सेगमेंट दिया जा रहा है वो डीआई का है, ठीक है जी। डेटा दिख रहा है? हाँ दिख रहा है। 1980 दिख रहा है, एक बार कंफर्म करिएगा भाई। 1980 15 परसेंट नाइन रेशियो एट और वीर, ये दिख रहा है, लास्ट वाला दिख रहा है। अगर दिख रहा है तो हाँ बोल देना ताकि हमको टिकर ना हटाना पड़े, ठीक है भाई। तो ये आपके सामने एक डीआई दी गई जिसमें आपको क्या क्या दिया जा रहा है। टिकट कितने परचेज हुए हैं, 2500 टिकट परचेज हुए हैं। ऐसे लोगों का परसेंटेज जो मूवी देखने नहीं जाते हैं, 34% मूवी देखने नहीं जाते, तो कितने परसेंट मूवी देखने जाएंगे आप कहोगे 66%। तो मूवी देखने कितने जाएंगे आप कहोगे 66% है भाई, 66%। तो टोटल लोग जो मूवी देखने गए वो कितना हो गया भाई, 2500 का 66%। आप क्या लिखोगे, 25 मल्टीप्लाइड बाय 66। इतने लोग साथियों मूवी देखने जा रहे हैं, इतने लोग मूवी देखने जा रहे हैं, उसमें फीमेल और मेल का रेशियो दिया गया। इसमें आप अगर देखें तो फीमेल और मेल का रेशियो दिया गया और फीमेल और मेल का रेशियो कितना है, सिक्स रेशियो फाइव का। आपसे पूछे कितना फीमेल और कितना मेल, तो आप क्या बोलो, क्या बोलोगे, छह पांच मिलके ग्यारह, ग्यारह यूनिट की वैल्यू इतने के बराबर, तो एक यूनिट की वैल्यू छह से कैंसिल करोगे, एक यूनिट की वैल्यू डेढ़ सौ आ जाएगी। देख पा रहे हो आप, ग्यारह छह छियासठ, छह बचेगा, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ। एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, डेढ़ सौ के बराबर। तो डेढ़ सौ से अगर मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो कंफर्म हो जाएगा कितने फीमेल और कितने मेल मूवी देखने जा रहे हैं। जैसा कि 750 और इधर पंद्रह छक्का कितना, नब्बे, नौ सौ। तो 900 फीमेल और 750 मेल ये मूवी देखने जा रहे हैं। हमारी कौन सी मूवी भाई, गदर है भाई। गदर देखने कितने लोग जा रहे हैं, ये गदर का पूरा डेटा लिखा मैंने, तो आइडिया लग गया। अब देखो इस प्रकार की डीआई में होता क्या है कि जो आपने कैलकुलेट किया उसका, उसको संभाल के रखो। इस प्रकार की डीआई में जो कैलकुलेट कर लिया, और SBI PO की हर डीआई में ये चीज तो ध्यान रखना, SBI PO हो, आईबीपीएस पीओ हो, हर डीआई में ध्यान रखना जो आपने कैलकुलेट किया। जैसे मैंने यहाँ पे गदर मूवी में कितने फीमेल और कितने मेल मूवी देखने जा रहे हैं वो नंबर मैंने कैलकुलेट कर लिया, तो ऐसा ही इसको मकड़िक जाला टाइप में डॉक्टर वाली राइटिंग में नहीं लिखना कि मतलब देख के मतलब बगल वाले से पूछो भाई क्या लिखा जरा पढ़ दो। एक मेरा दोस्त था, उसकी राइटिंग बहुत अच्छी थी, वो इतनी बढ़िया राइटिंग थी कि मतलब खुद लिख करके दो मिनट बाद खुद ही भूल जाता था, बगल वाले से पूछता भाई जरा पढ़ दो यार क्या लिखा मैंने। तो ऐसी राइटिंग में नहीं लिखना, थोड़ा साफ सुथरा लिखना है ताकि जब दोबारा इसका भी गदर के फीमेल और मेल का डेटा यूज हो तो वो आप जो है, ठीक है। देखो कह रहे हैं उड़ जा काले कावा, आप तो काले कावा लोग तो उड़े उड़ेंगे ही, चलो खैर कोई बात नहीं। आइए जी पहले सवाल पे। <clears throat> आदि पुरुष नहीं है, नहीं वो दूसरे प्रकार की मूवी है, उसको जाने तो अब। हाँ, देश मतलब उस सदमे से उबर रहा है। सवाल पे आते हैं भाई, कहा जा रहा है कि रेशियो बताना है आपको, और रेशियो किसका कहा गया, जो ऐसी फीमेल जो गदर देखने जाती हैं और बाहुबली एक साथ देखने जाती हैं। देखो गदर गदर देखने वाली फीमेल का नंबर तो 900 है, है ना, गदर देखने वाली, ठीक है जी, गदर देखने वाली फीमेल का नंबर जो है वो 900 है, प्लस अब बाहुबली देखने वाली फीमेल का नंबर, यहाँ पे हम फीमेल का डेटा लिखने चल रहे हैं, ठीक है, बाहुबली कैलकुलेट करना है तो ध्यान दो, पैंतीस पच्चीस परसेंट लोग मूवी देखने नहीं जाते हैं, यानी पचहत्तर परसेंट लोग देखने जाते हैं। अब अगर आपको यहाँ पे फीमेल का नंबर चाहिए तो फोर रेशियो थ्री लिखा है, तो फीमेल का नंबर क्या होगा, आप कहोगे फोर बाई सेवन ऑफ, और यहाँ पे देखो पैंतीस परसेंटेज से डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो आप लिखोगे पैंतीस मल्टीप्लाइड बाई पचहत्तर, ऐसा लिखोगे। और यहां से अब आप नंबर निकाल सकते हैं, सात पच्चे पैंतीस, चार पंचे बीस, पचहत्तर दूना डेढ़ सौ, कितना आएगा नंबर, पंद्रह सौ। तो बाहुबली देखने वाले फीमेल का नंबर कितना दिख गया आपको, दिख गया भाई। और ये बोला गया कि to the number of male who watch movie OMG, तो ओएमजी के मेल का नंबर अगर आपको चाहिए तो जरा फोकस करें, 20% लोग ऐसे हैं जो कि मूवी देखने नहीं जाते हैं, इसका मतलब 80% लोग मूवी देखने जाएंगे। हमें मेल चाहिए तो क्या लिखोगे, सिक्स अपॉन, है ना, सिक्स अपॉन और छह और पांच मिलके ग्यारह, और फिर टोटल नंबर कितनी आई, परसेंटेज से डबल जीरो कैंसिल होगा तो एक सौ पैंसठ मल्टीप्लाइड बाई आठ, एक सौ पैंसठ मल्टीप्लाइड बाई आठ, यही हो जाएगा। कैलकुलेट करते हैं भाई, यहाँ पे नंबर आएगी पंद्रह के बराबर, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, एक सौ बीस गुणे छह, बारह गुणे छह कितना आएगा, बहत्तर के बराबर। तो मेल कितने आ गए, सात सौ बीस, इनको ऐड कर दो, पंद्रह और नौ मिलकर के हो गया चौबीस सौ, चौबीस सौ रेशियो कितना, सात सौ बीस के बराबर। अब अगर हम इनका रेशियो चेक करें भाई, जीरो जीरो कैंसिल होगा, और अगर इसको हम चौबीस से कैंसिल करें तो दस आएगा, इधर तीन आएगा, है ना, चौबीस से कैंसिल करोगे तो टेन रेशियो थ्री आ जाएगा, तो टेन रेशियो थ्री इस सवाल का <clears throat> जवाब होगा, option number two correct answer रहा। ध्यान देने वाली बात यह है कि आपने फीमेल कैलकुलेट कर ली है बाहुबली मूवी की, मेल कैलकुलेट किए कर लिया है ओएमजी मूवी के, ठीक है, ये बातें ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे हो जाएगा भाई, थोड़ा टाइम तो लगेगा। अब इसमें बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट आता है, गुरुजी क्या शुरुआत में कैलकुलेट कर लें, वो व्यर्थ का होता है अप्रोच। हाँ, क्योंकि देखो हर एक वैल्यू को कैलकुलेट करने में जो टाइम लगेगा, हो सकता है कुछ एक्स्ट्रा वैल्यूज भी आप कैलकुलेट करने लगे, क्या ही मतलब है, टाइम तो उतना ही लगना है यार। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहा।
अप्रोच बेटा यही तो है कि जो आप कैलकुलेट करते चलो उसको नोट करके चलो, ठीक है। जैसे मेल बोला गया बाहुबली एंड वीर टुगेदर, हम्म, तो बाहुबली में अभी अभी आपने यहाँ पे कुछ कैलकुलेट किया था, है ना। बाहुबली में आपने क्या कैलकुलेट किया था भाई, फोर बाई सेवन निकाला था। अगर यहाँ पे थ्री बाई सेवन होता तो खुद देख के देखो, साथ एक देख लेते हैं हम लोग। चलो शुरुआत करते हैं हम लोग। तो पहले सबसे पहला काम क्या, मेल चाहिए, बाहुबली, बाहुबली पे फोकस करेंगे। बाहुबली पे रेशियो क्या दिया गया, फोर रेशियो थ्री। डायरेक्ट आप मेल की संख्या लिखेंगे कितना, थ्री बाई सेवन, और three by seven of, three by seven of, और यहां पे देखो बाहुबली में आ, कितना सेवेंटी फाइव परसेंट, ठीक है जी, सेवेंटी फाइव परसेंट। तो क्या लिखोगे, पैंतीस मल्टीप्लाइड बाई पचहत्तर, ठीक है। अब इसको अगर आप कैलकुलेट करेंगे सात पचे पैंतीस, तो तीन और पांच, तीन पचे पंद्रह, पंद्रह को पचहत्तर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये नंबर आएगी पंद्रह पचे पचहत्तर, सात कैरी, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच और सात मिलकर के हो गया एक सौ बारह। ये हो गया बाहुबली के मेल, और वीर के भी मेल ही चाहिए। तो देखो पंद्रह परसेंट अगर ये नंबर है तो ये कितना नंबर आ जाएगा, एटी फाइव परसेंट, ठीक है। <clears throat> और हमें यहाँ पे क्या चाहिए भाई, हमें मेल चाहिए। इसका मतलब आप यहाँ पे देखोगे एट बाई सेवनटीन, आप ऐसा लिखोगे एट बाई सेवनटीन, नौ आठ मिलके सत्रह, और ये नंबर कितनी लिखी है उन्नीस सौ अस्सी। ध्यान से देखना यहाँ पे ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव है भाई, उन्नीस सौ अस्सी और मल्टीप्लाइड बाई पचासी परसेंट लिखा है तो पचासी बटे सौ लिख लिया, ठीक है इतना। अब देखो जरा ध्यान से, ये जीरो जीरो कैंसिल होगा, सत्रह से कैंसिल करोगे पांच, तो पांच बटे दस का मतलब दो आ गया, दो से कैंसिल किया चार, चार को एक सौ अट्ठानवे से मल्टीप्लाई कर दो तो चार अठे बत्तीस यानी तीन कैरी, उन्नीस चौक छिहत्तर और तीन मिलके उन्यासी, सात सौ बानवे मेल आ गए, है ना भाई, सात सौ बानवे मेल। तो इन सबको ऐड कर लो आप तो कितना नंबर आएगा, पांच और दो मिलकर के सात हो गया, दो और नौ मिलकर के ग्यारह हो गया, और ग्यारह सात अट्ठारह एक मिलकर के उन्नीस हो गया। तो क्या नाइनटीन सेवनटीन ही निकाला है सबने, एक बार कमेंट बॉक्स में बता दिया जाए। क्या सबने जो बाहुबली और वीर के मेल निकाले हैं वो नाइनटीन सेवनटीन ही निकाले हैं? How much percent more or less than female who watched OMG, तो ओएमजी पे जरा फोकस कर लें। अभी रिसेंटली आपने कैलकुलेट किया है, आपने सिक्स बाई इलेवन निकाला था, आपको यहाँ पे अगर फाइव बाई इलेवन निकालना होता, देखो अगर यहाँ पे देख देखो जरा थोड़ी देर के लिए, अगर फाइव बाई इलेवन होता तो भी यही नंबर आता, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस और बारह पंचे कितना आता साठ, यानी छह सौ आ जाती वैल्यू, है ना। तो फीमेल कितने हैं भाई, आपने कहा छह सौ, तो छह सौ फीमेल है। और सवाल ने ये पूछा है कि कितना परसेंट ज्यादा है, तो अगर हम ज्यादा ही देखें तो उन्नीस पे छह घटाओगे जवाब आएगा तेरह सौ सत्रह, और डिवाइड बाई कितना सिक्स हंड्रेड और मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, तो डबल जीरो कैंसिल, छह से डिवाइड करोगे छह दूनी बारह, तेरह में बारह घटाओ एक, ग्यारह हो गया, छह कम छह, पांच आएगा सत्तावन, छह गुणे नौ चौवन, सत्तावन में चौवन घटाओगे तीन, तीन का मतलब दशमलव पांच, तो two one nine point five percent इस सवाल का जवाब रहा। ऑप्शन नंबर चार इस सवाल का करेक्ट आंसर रहा। कैलकुलेशन भी करनी पड़ती है कई दफा, इसमें कोई दो राय नहीं। दिमाग का दही हो रहा है ना। हाँ बेटा, SBI PO बनना इतना आसान थोड़ा है। SBI PO अगर बनना आसान होता तो हमारे गुड्डू भैया रोज राशन कार्ड लेके एग्जाम देने जाते थे दस, दसवीं क्लास में, है ना। एक बार चेकिंग हुई, पकड़ा गए।
तो हर आदमी SBI PO बनने से मतलब हर अदना आदमी ऐसा SBI PO बहन टहल रहा होता है ना। अगर इतनी आसानी से सब कुछ हो ही जाता तो क्यों मतलब 10 लाख फॉर्म पढ़ते हैं उसमें निन्यानवे, मतलब 10 लाख फॉर्म पढ़ते हैं तो उसमें से नौ लाख निन्यानवे हजार, नौ लाख नब्बे हजार मान लो, खाली रोते हैं कि क्वांट ने रुला दिया है। थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ती है, है ना, सब इतना आसान तो होता नहीं है। आइए अगले सवाल पे, चलो भाई अगले सवाल पे चलो। <clears throat> हम्म अब देखो दो सवाल कर लिया आपने, अब इसमें ज्यादातर चीजें आप ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हो, है ना, इसमें ज्यादातर चीजें आप कैलकुलेट कर चुके हैं। जैसे number of male who watch Gadar and OMG together, देखो मेल की बात की गई गदर एंड ओएमजी। अब आप मुझे इतना बताओ, अगर हम फोकस करें लास्ट वाले क्वेश्चन में, देखो क्या क्या बोला गया था, ओएमजी की बात की गई थी और ओएमजी की फीमेल की बात की गई थी। अच्छा, इसके पहले अगर हम लोग देखें तो मेल who watch OMG आपने निकाल रखा था, कितना नंबर है 720। ओएमजी के मेल आप कैलकुलेट कर चुके हो 720, गदर के मेल आप कैलकुलेट कर चुके, बोलो हाँ या ना, गदर के भी मेल आप कैलकुलेट कर चुके 750। तो भैया 720 और 750 अगर हम ऐड कर दें, 720, वही हमने कहा ना जो ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके उनका इस्तेमाल करें कि आपने गदर और ओएमजी के मेल ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके, अब आपसे कहा जा रहा है कि female who watch KGF and Veer together, तो जरा केजीएफ पे फोकस करें। केजीएफ में 30% लिखा गया, यानी ये नंबर 70% होगा। अब अगर फीमेल चाहिए तो आप कहोगे five by seven of, five by seven of, और यहाँ पे परसेंटेज से दोनों जीरो उड़ा करके लिख दो 245 मल्टीप्लाइड बाई 7, 245 मल्टीप्लाइड बाई 7। अभी 7 से 7 कैंसिल होगा, 5 से मल्टीप्लाई करोगे, पांच पचम पच्चीस, दो कैरी, चौबीस पंचे एक सौ बीस और दो मिलकर के एक सौ बाईस, तो नंबर कितना आ गया 1225। देखो अपनी तरफ से कोशिश ये है कि एग्जाम में जाकर के मुंह न बनाओ, जितना मुंह बनना है आपकी प्रैक्टिस के दौरान बन जाए, क्योंकि यहां अगर तुम फेल हो रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम में ना फेल हो ये हमारा इंपॉर्टेंट, हमारे लिए महत्वपूर्ण है। अभी तुम्हें जितनी मेहनत करनी है, जितना आंसू बहाना है, अभी मेहनत आंसू बहा लो, ताकि वो एग्जाम के दौरान आंसू बहाने की नौबत ना आए, क्योंकि वो ज्यादा लॉन्ग टर्म इंपैक्ट डालता है। अभी का रोना उतना रोना नहीं होगा, उतना बड़ा इंपैक्ट नहीं डालेगा। आज रोगे, कल सुबह उठ करके अंदर एक आग लगेगी कि यार क्या मैं इतना बड़ा गधा हूं, है क्या मैं इतना बड़ा गधा हूं। हम इसको ऊपर, हम इससे ऊपर उठ के दिखाएंगे, ये आग तुम्हारे मन में लगेगी, वहां पे तुम्हारे पास मौका नहीं होगा। ध्यान देना इस बात पे।
बहरहाल दोस्तों आपने केजीएफ के मेल निकाल लिए हैं और नहीं फीमेल आपने निकाल ली है 1225। अभी केजीएफ थोड़ी देर पहले भी आया था आई थिंक, नहीं केजीएफ के साथ कौन सा वीर, तो वीर इसके पहले ही आया था। <clears throat> वीर के मेल आपने निकाले थे <clears throat> वीर के मेल आपने निकाले थे आ, कितना भाई एट बाई सेवनटीन। सोचो अगर नाइन बाई सेवनटीन होता, चलो निकाल लेते हैं मेल यहीं पे। अगर नाइन बाई सेवनटीन ऑफ और फिर कितना लिखा भाई नाइनटीन एटी, नाइनटीन एटी और फिर कितना फिफ्टीन परसेंट है तो एटी फाइव परसेंट कर लेंगे, ठीक है। और अगर अब इसको कैलकुलेट करना हो, जीरो जीरो कैंसिल, सत्रह से कैंसिल किया पाँच, पाँच बटे दस का मतलब दो आ गया, दो से कैंसिल किया तो दो गुणे नौ अठारह, दो गुणे नौ अठारह, नौ को निन्यानवे और नौ को निन्यानवे से ये भी कैंसिल हो चुका है भाई। नौ को निन्यानवे से मल्टीप्लाई करते हैं, नौ गुणे नौ इक्यासी, आठ करी, नौ गुणे नौ इक्यासी और आठ मिलकर के कितना हो गया नवासी, आठ सौ इक्यानवे। इनको और इनको ऐड कर लेते हैं, कितना आ जाएगा जवाब, है ना। पहले इसको नोट करके लिख लेते हैं, बीस पचास सत्तर हो गया और सात और सात मिलके चौदह हो गया। इनको भी ऐड करते हैं तो कितना आएगा, पांच और एक मिलकर के छह, दो और नौ मिलकर के ग्यारह, एक कैरी, बारह एक तेरह और आठ मिलकर के इक्कीस। अब इनका डिफरेंस लेना है, छह आ गई वैल्यू, ठीक है जी, ग्यारह में सात घटाया चार आ गई वैल्यू, बीस में चौदह घटाया छह आ गई वैल्यू, six forty six option number तीन करेक्ट आंसर रहा। इसको आप एग्जाम में क्या बोलोगे, गुरुजी कैलकुलेटिव थी, गुरुजी है ना लेंदी थी, ऐसा बोलोगे, क्या दिक्कत है। अभी तो कम से कम इन सब पे काम करते चले हुए हम लोग कर, कर, करते हुए चलें ताकि एग्जाम में उतना कष्ट ना हो। चलो जी तीन क्वेश्चन इस पे कर लिया है, आइडिया लग गया है किस तरीके से आप कर सकते हैं, थोड़ा कैलकुलेटिव है, कोई दिक्कत नहीं है। अगले सेगमेंट की तरफ मूव करते हैं, ठीक है, अगली डीआई की तरफ मूव करेंगे। <clears throat> चलो अर्थमेटिक करना है अभी, चलो अर्थमेटिक करते हैं। सबसे पहले अर्थमेटिक के दो सवाल, हाँ पहले अर्थमेटिक के दो सवाल, फिर अगली डीआई पे आ जाएंगे। पहले कैलकुलेट करोगे ना तो पांचों मूवी का कैलकुलेट करने में कम से कम तुम डेढ़ मिनट लगा दोगे, बस इतना ही कहना है, है ना। कठिन नहीं है भाई, कठिन तो कुछ नहीं होता बेटा, है कल्पेश, कठिन जैसा तो कुछ होता नहीं, वो तो पर्सन के ऊपर डिपेंड करता है, है? हाथ का टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस हो अगर, तो 60 वाला जो टेम्परेचर होगा वो गर्म लगेगा, है, और जिसका टेम्परेचर ही 70 हो उसको 60 वाला ठंडा लगेगा, बस इतनी सी बात है। एबीसी की बात की गई, इतने इतने दिनों में काम खत्म करते हैं, यहां से हम लोग एक काम करते हैं, है ना। एबीसी का टोटल टाइमिंग दिया गया, अभी देखो लास्ट, इसीलिए मैंने कल अर्थमेटिक वेरिएबल बेस्ड करवा दी थी। 20 15 40, ए किसी काम को 20 दिन में करता है, बी उसी काम को 15 दिन में करता है और सी उसी काम को 40 दिन में करता है। टोटल वर्क कितना आ जाएगा 120, ठीक है, 20 छंग 120, 15 अट्ठे 120, 40 गुणे 3 120।
एबीसी की पूरी कहानी पता चल चुकी है। All of them started working together. चलो भाई सब मिल के काम करेंगे तो कितना एक दिन में काम होगा, छह और आठ मिलके चौदह और तीन मिल करके सत्रह, सब मिल करके काम करें तो एक दिन में सत्रह यूनिट काम होगा। But A left work after working इतना डेज, यानी क्या हुआ, ये सब लोग मिल करके कितने दिन तक साथ में काम, काम करते हैं, तो आप लिखोगे x माइनस तीन गुणे तीन नौ एक मिलके दस बटे तीन, ठीक है जी, इतने दिनों तक काम करते हैं। And B left the work twelve days before the completion of work. अच्छा जी ठीक है, तो C worked for x plus six days. अच्छा अब एक काम करते हैं हम लोग, ऐसा छोड़ो इसको, देखो ये बताओ मुझे कि तीनों लोग मिल करके मान लीजिए कि <clears throat> work was C worked for x plus six days till the work till the work was completed, यानी पूरा काम कितने टाइम में खत्म हो रहा है। अब एक काम करते हैं इंडिविजुअल टाइम लिखते हैं, है ना, एक काम करते हैं, ये क्वेश्चन कितने लोगों को नहीं समझ आ रहा है ये भी बता देना भाई। एक काम करते हैं, हम ये मान के चल रहे हैं कि काम जो है वो इतने डेज में खत्म हो जाता है। अगर सी ने C worked for x plus six days till the work completed, यानी टोटल काम कितने टाइम में खत्म होता है, एक्स प्लस सिक्स डेज में, तो सी जो कि एक दिन में तीन यूनिट काम करता है उसने एक्स प्लस सिक्स डेज तक काम किया, प्लस ए कितने दिनों तक काम किया, ए ने काम किया इतने दिनों तक भाई, आप लिखोगे x माइनस तीन गुणे तीन नौ एक दस बटे तीन। ए की एफिशिएंसी कितनी है, ए की, ए की एफिशिएंसी ही लिखते हैं ना डायरेक्ट हम लोग, तो ए की एफिशिएंसी है छह। ये कहानी हो गई, सी का काम हो गया, ए का काम हो गया। अभी बी का भी काम लिख लेते हैं, तो बी की एफिशिएंसी कितनी, आठ, और बी ने कितने दिन तक काम किया, तो कहा गया काम खत्म होने के बारह दिन पहले। काम कितने दिन में खत्म हुआ, इतने दिनों में, तो x प्लस सिक्स माइनस बारह यानी कि x माइनस सिक्स, बी ने कितने दिनों तक काम किया, x माइनस सिक्स इतने दिनों तक काम किया, और ये पूरी वैल्यू कितना, टोटल वर्क कितना है एक सौ बीस। तो यहाँ पे मैंने ए के द्वारा किया गया काम, बी के द्वारा किया गया काम और सी के द्वारा किया गया काम पूरा लिख लिया। इसको कैलकुलेट करते हैं, यहाँ पे आएगा नंबर थ्री एक्स प्लस छह गुणे तीन अट्ठारह प्लस सिक्स एक्स माइनस तीन दूनी छह दस दूना बीस प्लस एट एक्स माइनस आठ छह अड़तालीस बराबर एक सौ बीस, आठ एक्स छह एक्स तीन एक्स, आठ छह चौदह और तीन मिलकर के सत्रह एक्स, अट्ठारह माइनस बीस कितना हुआ, माइनस का दो और माइनस का दो और माइनस का अड़तालीस मिलकर माइनस का पचास, तो एक सौ बीस में प्लस पचास हो गया, तो ये वैल्यू आ गई एक सौ सत्तर के बराबर, तो एक्स की वैल्यू आ गई दस के बराबर, तो दस इस सवाल का जवाब हो गया। हमने ए बी सी इंडिविजुअल लिखा है, कल ही आपको वेरिएबल बेस्ड अर्थमेटिक करवाई है मैंने। सवाल सारे अच्छे हैं, दस फ्री का नंबर दिया, जैसा कि एग्जाम का पैटर्न होता है, दस एग्जाम आप ईमानदारी से दिल पे हाथ रख करके बताना, दस मैंने फ्री का नंबर दिया, फिर आपने डीआई का डिफिकल्टी लेवल देख लिया, अभी आप अर्थमेटिक देख रहे हो, तो आपके एग्जाम की क्वालिटी से कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते शांतनु शुक्ला, उसकी चिंता मत करना, बस जो करवा रहे हैं आंख मूंद के फॉलो करते चलो, इतना भी कर लिया अगर ना तो बहुत अच्छा कर ले जाओगे।
ठीक है भाई, ए और बी पार्टनरशिप में एंटर करते हैं और टोटल जो इन्वेस्टमेंट है वो चौदह हजार का है। छह महीने के बाद ए ने पच्चीस परसेंट और जमा कर दिया, बी ने आधा निकाल लिया। ठीक है भाई, if at the end of A receive इतना more profit than B while total profit इतना, then find the initial investment by A। ठीक है, हम एक काम करते हैं साथियों, हम एक काम करते हैं, देखो ए ने क्या किया, after six month A added twenty five percent. Twenty five percent कितना होता है भाई, एक चौथाई होता है ना। तो हम ऐसा मान के चल रहे हैं कि चलो भाई ए ने फोर एक्स रुपीज जमा किए, जबकि बी ने क्या किया, चौदह हजार और माइनस फोर एक्स इतना जमा किया। ठीक है, कर दिया मैंने। इसके बाद क्या हुआ कि छह महीने तक ए ने इतना पैसा जमा किया रखा रहा और छह महीने बाद इसने 25 परसेंट और ऐड कर दिया, एडेड 25 परसेंट मोर, तो इसका 25 परसेंट एक्स होगा, एक्स और जमा कर दिया तो कितनी हो गई वैल्यू, फाइव एक्स हो गई। ठीक है, छह महीने तक ये और जमा रहा। ऐसे बी के बारे में आते हैं, छह महीने तक पैसा जमा रहा, उसके बाद क्या हुआ, B withdraw half of his investment, तो इसका आधा निकाल लिया तो इसका आधा ही बचेगा, यानी कितना बचेगा, सात हजार माइनस दो एक्स इतना बचेगा और ये पैसा छह महीने और लगा रहेगा। अभी देखो छह और छह हर जगह से कैंसिल हो जाएगा, रेशियो लेंगे तो तो चार और पांच मिलकर के हो गया ए का इन्वेस्टमेंट नाइन एक्स के बराबर, जबकि बी का इन्वेस्टमेंट चौदह और सात मिलकर के इक्कीस हजार हो गया, माइनस चार और दो मिलकर के हो गया सिक्स एक्स के बराबर। तो ये आ गई पूरी वैल्यू। चाहे तो आप तीन से और <clears throat> डिवाइड कर दें, तो तीन से जब और डिवाइड करोगे तो यहाँ पे आएगा थ्री एक्स रेशियो और ब्रैकेट में आएगा सात हजार और माइनस का दो एक्स। तो कुल मिलाकर के प्रॉफिट इसी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए। अब सवाल की <clears throat> लाइन ये है कि ए का जो प्रॉफिट है वो पैंतालीस सौ ज्यादा है बी के कंपेयर में, यानी हम ये भी कह सकते हैं टोटल प्रॉफिट भी दिया हुआ है, यानी हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास जो डेटा दिया गया है ना वो A minus B divide by A plus B ऐसा दिया हुआ है, है ना। तो अगर हम ए माइनस बी लिखेंगे तो हमें इसमें से इसको माइनस करना पड़ेगा। तो देखो minus seven thousand minus minus मिलके प्लस टू एक्स होगा, तो तीन और दो मिलकर कितना होगा फाइव एक्स, तो ये वैल्यू आएगी फाइव एक्स, ठीक है जी, और इधर कितना हो जाएगा माइनस का सेवन थाउजेंड, ये हो गया डिफरेंस। और डिवाइड बाई करेंगे तो तीन सेवन थाउजेंड और फिर प्लस एक्स आएगा, तो एक्स प्लस सेवन थाउजेंड होगा, ठीक है। और बराबर यहां पे जरा देखो डिफरेंस कितने का था, पैंतालीस सौ का, टोटल प्रॉफिट कितना था एक सौ पैंतीस सौ का, डबल जीरो तो ऐसे ही कैंसिल हुआ, बाकी पैंतालीस से कैंसिल करेंगे तो वन रेशियो थ्री आ गया भाई। प्रॉफिट का ये जो डिफरेंस दिया, रेशियो दिया गया, ये वन रेशियो थ्री के बराबर है, वन रेशियो थ्री कर लिया। तीन पचे कितना आएगा पंद्रह एक्स माइनस तीन सते कितना आएगा इक्कीस हजार, ठीक है, बराबर एक्स प्लस सेवन थाउजेंड। तो पांच पंद्रह में एक घटाओगे ये नंबर आएगी चौदह एक्स के बराबर, इक्कीस और सात जुड़ करके हो जाएगा ट्वेंटी एट थाउजेंड के बराबर, तो एक्स की वैल्यू आएगी टू थाउजेंड के बराबर। इसने कहा ए का इन्वेस्टमेंट बता दो, मैंने फोर एक्स मान के, हम फोर एक्स मान के शुरुआत किए थे, तो चार दूनी कितना आएगा आठ हजार, ऑप्शन तीन, ठीक है जी। अब यही चार एक्स अगर ना मानते, आ रही बात समझ में? <clears throat> अगर यही फोर एक्स ना मानते आप तो उस कंडीशन में आपको क्या करना पड़ता? अगर फोर एक्स ना मानते तो उस कंडीशन में आपको कैलकुलेशन थोड़ा ज्यादा करनी पड़ती। ईमानदारी से कमेंट बॉक्स में बताओ कितने बच्चों ने बगैर फोर एक्स के सॉल्व किया और उनको कष्ट हुआ, बताया जाए भाई एक बार। <clears throat> हंड्रेड एक्स लेके शुरुआत किए थे। देखो कैलकुलेशन ही लेंदी होगी, आपके ऊपर डिपेंड करता है, अर्थमेटिक कैलकुलेटिव है। चलो अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। देखो प्रैक्टिस के दौरान थोड़ा हल्का बेहतरीन टाइप के सवालों पे प्रैक्टिस करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ प्रैक्टिस के दौरान तो मतलब ताबड़तोड़ प्रैक्टिस मतलब इस लेवल पे होनी ही चाहिए भाई, उसमें कोई दो राय नहीं। ठीक है भाई। <clears throat> चलो अब देखो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के माध्यम से हम लोग सवाल सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे P और Q के बारे में रिलेशन दिया गया और आगे भी P और Q के बारे में ही रिलेशन दिया गया। कहा जा रहा है 16 इयर्स एगो, है ना, यानी P की एज 16 साल पहले, ठीक है साथियों, और Q की एज भी 16 साल पहले। इनका रेशियो दिया गया है कितने के बराबर, एट रेशियो फाइव, ठीक है साथियों। आगे बोला गया कि the age of P after 12 years, P की एज आफ्टर 12 इयर्स, ठीक है, and age of Q six years ago, age of Q six years ago, ये जो रेशियो है बोला गया क्या, will be double the age of Q, है ना, यानी P वाली ये वैल्यू इसका डबल होगी, तो टू रेशियो वन। अभी आपको एक्चुअल कितना चेंज हो रहा है वो बताना है, ठीक है जी। तो कोई बोले कि आज के 16 साल पहले, ठीक है जी, आज के 16 साल पहले और 12 साल बाद, तो 16 साल पहले से अगर हम तुलना करें तो 12 साल के बाद की जो एज में डिफरेंस आएगा वो 28 साल का आएगा, है ना, एक्चुअल में। और आज के 16 साल पहले और आज के 6 साल पहले वहां से जो गैप आएगा वो भी 10 के इंक्रीमेंट का ही आएगा, वो भी क्या होगा दोस्तों, 10 के इंक्रीमेंट का ही आएगा। देख लो एक बार, इनमें कोई अगर डिफरेंस आपको कोई दिक्कत आ रही है तो एक बार देख लिया जाए इसको, ठीक है दोस्तों, एक बार इसको चेक कर लो, अगर इसमें कोई दिक्कत अगर आपको लग रही हो तो एक बार कंफर्म कर दिया जाए। आज के देखो 16 साल पहले और 12 साल बाद इनिशियल से कंपेयर करोगे तो 28 का गैप आएगा, और आज के 16 साल पहले और उसके बाद छह साल पहले तो वहां से कंपेयर करोगे तो 10 साल का इंक्रीमेंट होगा। डन हो तो एक बार कमेंट बॉक्स में थम्स अप कर दीजिएगा गुरु जी ठीक है। <clears throat> ठीक है, अब इसके बाद क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हमारे लिए रामबाण तरीका होता है। पांच को दो से मल्टीप्लाई करेंगे वैल्यू दस आएगी, आठ को एक से मल्टीप्लाई करेंगे आठ, तो दस और आठ का जो डिफरेंस रहा वो कितने के बराबर रहा, हमने क्या किया अट्ठाईस एक कम अट्ठाईस, ये आ गया हमारा ट्वेंटी एट और माइनस फिर यहाँ पे कितना दस दूना कितना आएगा बीस के बराबर, तो 28 और 20 का जो डिफरेंस रहा, ठीक है साथियों, तो ये वैल्यू आ गई दो यूनिट की वैल्यू आपने कहा आठ साल के बराबर, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार साल के बराबर। एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, चार साल के बराबर। अब इस प्रकार से आप पी और क्यू की एज निकाल सकते हो। आप यहाँ पे अब आगे चलो पी और आर को भी कंपेयर किया, एक काम करते पहले पी और क्यू की एज निकाल देते हैं। पी की एज 16 साल पहले कितनी हो जाएगी, क्यू की एज 16 साल पहले कितनी हो जाएगी वो बता दो। कितना रेशियो था, एट रेशियो फाइव, तो आठ एक यूनिट की वैल्यू चार है, ठीक है जी, ये पांच था, पांच मल्टीप्लाइड बाई चार, तो ये वैल्यू आ गई साथियों बत्तीस के बराबर और ये वैल्यू आ गई बीस के बराबर। लगे हाथ आप पी की प्रेजेंट एज और क्यू की प्रेजेंट एज लिख दें तो कितनी आ जाएगी, <clears throat> सोलह साल पहले बत्तीस था तो आज क्या होगा, बत्तीस और सोलह मिलकर के अड़तालीस, और ये बीस था सोलह साल पहले तो आज कितना होगा, बीस और सोलह मिलकर के छत्तीस के बराबर। तो हमने अभी तक क्या किया, पी और क्यू की प्रेजेंट एज निकाल दी। Average present age of P and R चालीस है, ठीक है, while the average age of Q and S 25 है, find the average age of R and S. देखो पहला स्टेटमेंट जो है उसके हिसाब से चलते हैं। कहा गया पी और आर का एवरेज जो है वो 40 है, इसका मतलब पी और आर का जो सम होगा वो 40 दूना कितना आएगा, 80 के बराबर। यहां से आप आर की एज बता सकते हैं कितनी, 80 माइनस और पी की एज कितनी, 48। तो यहां से आप आर की एज बता सकते हैं कितना आ जाएगी, 32 के बराबर। ऐसे ही क्यू और एस के बारे में कहा गया कि क्यू और एस का जो एवरेज है साथियों वो 25 है, तो 25 दूना कितना होगा, 50। लगे हाथ आप एस की एज बता सकते हैं, 50 माइनस कितना, 36, 50 माइनस 36, तो इस प्रकार से एस की एज आ जाएगी 14 के बराबर। आपसे अब आर और एस का क्या पूछा गया दोस्तों, एवरेज पूछा गया, तो जो आर और एस का एवरेज आएगा वो कितना आएगा, 32 और प्लस 14 और डिवाइड बाई दो, बत्तीस चार छत्तीस दस छियालीस बटे दो, यानी कितना आएगा तेईस के बराबर, 23 इस सवाल का जवाब ऑप्शन पांच। कैसे लग रहे हैं भाई डीआई और अर्थमेटिक के सवाल, एक बार कमेंट बॉक्स में बताया जाए। <clears throat> Sir why are you working in private sector, जब आपको इतना आता है तो बैंक में आप क्यों नहीं हो? मतलब आपके हिसाब से एक यही मतलब बात होती है, यही बात होती है। जैसे एक आदमी, सुन लीजिए सर, आप भी सुन लीजिए, हमारे गांव में क्या है कि एक आदमी जो है वो लकड़ी के सामान बता बनाता है और उसके हिसाब से दुनिया की जो सबसे अच्छी नौकरी है वो यही है कि लकड़ी के सामान बनाओ। है वो मतलब एक बार तो ऐसा भी सवाल कर लिया कि सचिन यार जब इतना बढ़िया मान लो क्रिकेट खेलते हैं तो यार तो बैट तो खुद ही बना सकते हैं, तो क्या जरूरत है क्रिकेट खेलने की, मतलब दौड़ते धूपते रहते बेचारे, लकड़ी के सामान बता आराम से बढ़िया, मतलब पांच पांच हजार रुपए का सामान बिक जाता है। तो भाई ये सोच पे डिपेंड करता है, है ना, तो ये सोच सोच पे डिपेंड करता है भाई। हाँ मतलब हर आदमी की सोच अलग होती है। पूछ रहे गुरु जब आपको इतना आता है तो आप बैंक में नौकरी क्यों नहीं करते?
अच्छा क्या लगता है?
बस वही है ना भाई, सबका अपना अपना है, सबकी अपनी अपनी खूबियां हैं। अब कोई मतलब चाणक्य से बोले कि मतलब तुम चंद्रगुप्त तो क्यों नहीं बन गए, कोई है जो कोच थे आचरेकर, सचिन के कोच, सचिन इतने महान बल्लेबाज, आचरेकर जो है उनको कोच वही है।
कोच वही है।
तो भाई सबका अपना अलग अलग चीज है यार भाई, मतलब
उसको सिखाने में मजा है हमको।
हाँ किसी को सिखाने में मजा है, किसी को।
चलो आगे बढ़ते हैं भाई, कोई बात नहीं। चलो जी ठीक। अच्छा मुझे लग रहा है ना, मुझे लग रहा है कि केसलेट सॉल्व किया जाए। एक अर्थमेटिक देखो, इसका आप कमेंट बॉक्स में आंसर देना मुझे। एक केसलेट सॉल्व करते हैं और मजा आएगा, है ना। एक केसलेट सॉल्व करते हैं साथियों, और मजेदार केसलेट है। शुरू करते हैं हम लोग। <clears throat> ठीक है। अच्छा हम एसबीआई क्लर्क बन जाएं, अच्छा फिर तुमको मैथ कौन पढ़ाएगा बताओ, हैं? मतलब हर साल मान लो कि तकरीबन बैंक में साठ हजार के आसपास वैकेंसी होती है, जिसमें से ये मान के चलो कि हर साल कम से कम तीस से पैंतीस हजार, है ना, बैंकर्स यहाँ अपने Adda247 से निकलते हैं। मतलब मिनिमम बता रहे तीस से पैंतीस हजार इतने बैंकर्स निकलते हैं। अब ये जो बैंक में कर रहे हैं काम, तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो मतलब नमस्ते प्रणाम करेंगे ना, सामने जाएंगे तो उसमें ज्यादा सुख होता है बेटा। जैसे तुम पढ़ लोगे तो क्या मतलब तुम्हारे सामने जाएंगे तो मतलब क्या डांट के भगा दोगे मुझको, है? ऐसा तो है नहीं। मान लो तुम्हारे पास जाएंगे, नौकरी तुम कर रहे होगे, तो हम जाएंगे भैया मतलब एक बार यार कुछ काम है बैंक का, तो तुम नमस्ते प्रणाम तो करोगे ना। ये अलग टाइप का भौकाल होता है, भौकाल मतलब एक अलग टाइप का सुख होता है, हैं? चलो आगे बढ़ते। ठीक है जी, डन हो गया। <clears throat> चलो तो बहुत सारे बच्चे डन कह रहे हैं। देखो सवाल में ये लिखा गया कि certain number of boys and girls, ठीक है भाई, आ, किसी ट्रेकिंग में जाते हैं, ठीक है, they are divided in three groups, ठीक है, ratio of the number of, तो तीन अलग अलग ग्रुप हैं बॉयज एंड गर्ल्स, तो मतलब three by three by two की टेबल बनेगी। अच्छा कमेंट बॉक्स में बताया जाए, आज SBI PO के बैच में हम लोग केसलेट ही कर रहे थे और उसमें चार केसलेट हम लोगों ने डिस्कस की थी, जिसमें से तीन जो थी ना उसमें तीन बाई दो की टेबल ही बन रही थी। है भाई, याद आ रहा है? एक बार कमेंट बॉक्स में थम्स अप करना सब लोग, है ना, बॉयज एंड गर्ल्स। तो इस टाइप में तो आपको एकदम ट्रेडिशनल टाइप में लग रही होगी, एक बार कमेंट बॉक्स में बताया जाए।
अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा देखें, जहां कहीं पे नंबर वगैरह दिया क्या, जैसे number of student group B is एक सौ बावन, हाँ ये दिया गया, number of students in group B is एक सौ बावन। चलो जी, तो ग्रुप बी में जो टोटल, यहाँ पे टोटल भी लिख लेते हैं, तो ग्रुप बी के जो टोटल दिए गए वो एक सौ बावन। अब कहीं पे देखो ग्रुप बी में रेशियो वगैरह दिया है क्या, कहीं पे ग्रुप बी का रेशियो वगैरह दिया है, the number of boys and girls A पांच रेशियो तीन है, ग्रुप बी एंड सी आठ रेशियो ग्यारह। बी में कितना दिया गया भाई, आठ रेशियो ग्यारह दिया गया है ना। तो एक सौ बावन को अगर आठ और ग्यारह के रेशियो में हम ब्रेक करें, आठ और ग्यारह के रेशियो में, तो ग्यारह आठ उन्नीस की वैल्यू एक सौ बावन, एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक की वैल्यू आएगी उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन, आठ आएगी, तो आठ गुणे आठ और ग्यारह गुणे आठ, ठीक है जी। <clears throat> तो क्या दिया गया, बॉयज टू गर्ल्स, तो बॉयज कितने आएंगे, एट रेशियो इलेवन था ना, बॉयज आएंगे एटी एट और इधर कितना आएगा, नहीं आठ गुणे आठ चौसठ, ये आएगा सिक्सटी फोर, ये आएगा सिक्सटी फोर और ये आएगा एटी एट। देखो ये टेबल वाले में ना एक चीज ध्यान देखो, तो आपके सामने सॉल्व कर रहे हैं, मेरी निगाह सबसे पहले किस पे जा रही है, कहीं पे नंबर अगर एग्जैक्ट मिल जाए, बड़ी छोटी इंफॉर्मेशन है, नंबर उठाओ फिर ढूंढो उससे रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन, जैसे बी के बारे में नंबर दिया गया और बी का मैंने रेशियो ढूंढ लिया। अब देखो आपके पास क्या है ना, आपके पास बॉयज और गर्ल्स में ए का भी रेशियो है बॉयज और गर्ल्स का, और इसके साथ साथ सी का भी रेशियो है। अब बस हमें इतना देखना है कि बॉयज और गर्ल्स का कहीं पे कनेक्शन मिल जाए। Number of in group A तेरह लेस देन, ठीक है, एवरेज नंबर ऑफ बॉयज इतना इतना। अब इसका मतलब क्या हुआ कि हमें अब थोड़ा इक्वेशन टाइप में फ्रेम करनी पड़ेगी। ए में क्या दिया गया, फाइव और थ्री दिया गया, यानी हम फाइव एक्स थ्री एक्स मान लेते हैं, फाइव एक्स थ्री एक्स मान लेते हैं। फिर हमारे सामने <clears throat> सी में क्या दिया गया, टू रेशियो थ्री, तो हम टू वाई थ्री वाई मान लेते हैं भाई, चलो ठीक है टू वाई थ्री वाई मान लेते हैं। इसके बाद क्या बोला गया कि जो गर्ल्स हैं ग्रुप ए की वो तेरह कम है, कहां से, गर्ल्स इन ग्रुप बी, यहीं से नंबर आ गया यार, बताओ मतलब हद है भगवान। तो भाई अट्ठासी से हमें तेरह कम करना है, हमें नंबर मिल जाएगी, क्या जरूरत है एक्स और वाई मानने की। तो यहाँ पे मुझे बता दो अट्ठासी में तेरह घटाने में कितना आता है, अट्ठासी में तेरह घटाओगे, आठ में तीन घटाओगे पांच आएगी वैल्यू, आठ में एक घटाओगे सात आएगी, ठीक है। और रेशियो क्या दिया गया था यहाँ पे, ए में, ए में रेशियो कितना था, फाइव रेशियो थ्री का, तो अगर ये तीन यूनिट की वैल्यू पचहत्तर के बराबर, तो एक यूनिट पच्चीस होगा, तो पांच की वैल्यू कितनी आएगी, एक सौ पच्चीस के बराबर आ गया भाई, ये भी आपने निकाल लिया होगा, ठीक है। अब इसके बाद सी वाला नंबर चाहिए हमें खाली, तो बोला गया number of boys in group C equal to the average number of students in group A and B, ठीक है जी, टोटल मिला के हमें बताना है। तो सी के जो बॉयज हैं, सी के जो बॉयज हैं वो बी, ए और बी के टोटल स्टूडेंट का एवरेज, तो यहां पे कितना आ रहा है दो सौ, ठीक है जी दो सौ, और प्लस ये कितना आ रहा है, तो आठ चार बारह, आठ छह चौ एक सौ बावन लिखा तो है यार, और डिवाइड बाई कितना दो, तो ये कितना आ जाएगा, आप कहोगे कि तीन सौ बावन बटे दो, तीन सौ बावन डिवाइड बाई दो, तो कितना आ गया सत्रह दूनी चौंतीस, दो छंग बारह, है ना, सत्रह दूनी सत्रह दूनी चौंतीस और दो छंग बारह, ठीक है, ठीक है, एक सौ छिहत्तर। और रेशियो कितना दिया था सी में? सी में रेशियो था टू रेशियो थ्री का, तो दो की वैल्यू एक सौ छिहत्तर, तो एक की वैल्यू कितनी आएगी? दो अट्ठे सोलह, दो अट्ठे सोलह, अट्ठासी से मल्टीप्लाई करोगे तीन अट्ठे चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस, दो छब्बीस। एक बार देख के कमेंट बॉक्स में थम्स अप कर दिया जाए भाई। एक सौ छिहत्तर, दो सौ चौसठ, डन रहा इतना, ठीक है, सबको क्लियर है, सबको डन है, ठीक है ना। एक बार कमेंट बॉक्स में थम्स अप कर दिया जाए, और कैसे लगे आज के डिफिकल्टी लेवल सवालों के वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हालांकि बहुत सारे सेगमेंट, देखो आज का जो पेपर है ना उसको अगर पूरा डिस्कस किया जाए तकरीबन दो घंटे डिस्कशन में चले जाएंगे, अगर प्रॉपर हर सवाल डिस्कस किया जाए तो। एकदम छोड़ छोड़ के चल रहे हैं। डिफिकल्टी लेवल है अच्छा खासा, मतलब अब इस टाइप के पेपर में अगर आप खुद आप अपने अपने हिसाब से बताएं, जैसे इतना हो गया, अब इसके बाद देखो एक डीआई पूरी की पूरी छूट गई है ना, ये थोड़ा नॉर्मल किस्म की डीआई है, इसको आप इजीली कर सकते हैं। इसके अलावा फिर जो था वो हमारा Q1 Q2 quantity comparison के सवाल रखे गए हैं, क्वांटिटी कंपैरिजन के बाद डेटा सफिशिएंसी भी रखा गया है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा सेगमेंट है, आप अच्छे से एक बार देखेगा कैसा लगा पहला मॉक। देखो हमारी कोशिश यही है कि 30 दिन हम लोग पूरा का पूरा डिस्कशन करेंगे, ठीक है जी। किसी बच्चे ने अगर रेगुलर बेस पे मतलब 20 डेज अगर अच्छे से उसने परफॉर्म कर लिया तो निश्चित तौर पे एग्जाम में हॉल से बाहर निकल के ये नहीं बोलेगा बाबा क्वांट ने रुला दिया, निश्चित तौर पे बोलेगा कि बाबा फोड़ के आ गए एकदम है। हमें बहुत रिक्वायरमेंट नहीं है आपसे, हमें 20 की रिक्वायरमेंट है, आप 20 नंबर कर दो क्वांट में बस, और तुम क्वांट में 20 कर गए तो रीजनिंग में मैक्स मतलब रीजनिंग में कम से कम तुम 30 सवाल ठोकोगे। जिस बच्चे ने क्वांट में 20 फोड़ दिया और रीजनिंग में 30 तो फोड़ के आएगा, और इंग्लिश में तो ऐसे ही सब उस्ताद होते हैं, ठीक है जी। बस इतनी सी बात है। बाकी एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, एक वेब सीरीज आपके लिए लॉन्च की जा रही है, आ, इनको पहचान रहे होगे आप, है ना। हाँ, इन्हीं लोग को देखते देखते हो तुम लोग, आपके तो सुपरस्टार है ना ये, हाँ तो बड़े सुपरस्टार हैं आपके लिए। तो एक वेब सीरीज अड्डा स्पॉन्सर कर रहा है, तो एसएससी का मतलब स्ट्रगल वगैरह दिखाया गया है, ठीक है। और उस मौके पे क्या है कि <clears throat> ऑफर भी चल रहा है, जिनको सब्सक्रिप्शन वगैरह लेना हो, वाई वन सेवन नाइन में रेफरल कोड है, इसका इस्तेमाल करके आप लोग सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। SBI PO का आपका बैच स्टार्ट हो रहा है, इन्फॉर्म कर दें, SBI PO का बैच स्टार्ट हो रहा है 9 तारीख से, ठीक है ना। तो वो डाउट सेशन, क्रैश कोर्स और टेस्ट, सारी की सारी चीजें हैं उसमें, रिवीजन, डाउट सेशन और आपका स्कोर बूस्टर, वो दोनों तीनों चीजें हैं उस बैच में। तो देख लीजिएगा, वाई वन सेवन नाइन में रेफरल कोड है, इसका इस्तेमाल करके, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, खुश रहें आप सब, ख्याल रखें।